तो दोस्तों, यदि आपका भी बजट है लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास और आप एक बढ़िया और अच्छा vivo कंपनी का स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए टॉप vivo के ऐसे 5G स्मार्टफोन लेकर आए हैं जो कि आपको लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल जाते हैं और इनके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिलते हैं। तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर पाँच पर आता है vivo कंपनी का Vivo V twenty one five G smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन काफी बढ़िया स्मार्टफोन है। हालांकि दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने काफी समय पहले लॉन्च किया था, लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी बढ़िया है और इसके अंदर आपको फीचर्स भी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.44 इंच की full H D AMOLED display provide कराई है जो कि सेंटर पंच होल कटआउट के साथ आती है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है और यह स्मार्टफोन फ्लैट डिजाइन के साथ आता है। इसके साथ ही स्मार्टफोन के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको चौंसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और चवालीस मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इसके अंदर आपको कंपनी ने काफी अच्छे कैमरा सेंसर प्रोवाइड कराए हैं, जिससे दोस्तों आप इस स्मार्टफोन से बढ़िया पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर सकते हैं और वीडियो आदि को शूट कर सकते हैं। और इसके साथ ही स्मार्टफोन के अंदर आपको ओ I S का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको मीडियाटेक का चिपसेट देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U का चिपसेट देखने को मिलता है जो कि आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। लेकिन दोस्तों आजकल के स्मार्टफोन के अंदर मिलने वाले प्रोसेसर के मुकाबले में यह चिपसेट इतना ज्यादा पावरफुल भी नहीं है, लेकिन दोस्तों यह चिपसेट आपको काफी अच्छा 5G एक्सपीरियंस देने वाला है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 33 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली चार हजार एम एच की बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बैटरी भी ठीक ठाक मिल जाती है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी ठीक ठाक ही देखने को मिलता है। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको फीचर्स बढ़िया मिल जाते हैं और इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको इंडियन मार्केट में अभी लगभग पच्चीस हजार पाँच सौ रुपए के आसपास देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर चार पर आता है vivo कंपनी का वीवो टी टू स्मार्टफोन, जो कि दोस्तों अब हाल ही में लॉन्च किया गया है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने काफी अच्छे फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.38 इंच की full H D water drop AMOLED display provide कराई है, जो कि 1300 नीट्स पीक ब्राइटनेस के सपोर्ट के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन काफी अच्छा है। इसके अंदर भी आपको एमोलेड पैनल देखने को मिलता है और इसके साथ ही इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 1300 नीट्स पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिससे दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बढ़िया डिस्प्ले एक्सपीरियंस मिलेगा। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेंसर देखने को मिलते हैं, जिसमें आपको चौंसठ प्लस दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरे के मामले में ये स्मार्टफोन ठीक ठाक है। इसके अंदर भी आपको अच्छे कैमरा सेंसर मिल जाते हैं, जिससे आप बढ़िया पिक्चर्स को कैप्चर कर पाएंगे। और इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको ओ का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों कैमरे के मामले में स्मार्टफोन भी आपके लिए बढ़िया होने वाला है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने स्नैपड्रैगन का चिपसेट प्रोवाइड कराया है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन अंदर आपको ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन छह सौ पचानवे फाइव जी का चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया चिपसेट है। यह आपको काफी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। हालांकि दोस्तों यह चिपसेट इतना ज्यादा पावरफुल चिपसेट नहीं है और इस स्मार्टफोन अंदर आपको ड्यूअल फाइव जी कनेक्टिविटी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने चवालीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पैंतालीस एम एच की बैटरी भी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको काफी अच्छा पावर बैकअप मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी भी बढ़िया मिलती है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में भी आपको ठीक ठाक फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आप इस स्मार्टफोन के आठ जीबी रैम वाले वेरिएंट को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का प्राइस लगभग इक्कीस हजार रुपए के आसपास रखा गया है, लेकिन दोस्तों इसका सिक्स जीबी रैम वाला वेरिएंट आपको लगभग उन्नीस हजार रुपए में मिल जाता है। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर तीन पर आता है vivo कंपनी का Vivo V twenty three five G smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन भी काफी पॉपुलर स्मार्टफोन है और इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने काफी बढ़िया फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर भी आपको 6.44 इंच की full H D dual cutout वाली नोच डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है, जो कि बिल्कुल फ्लैट डिजाइन के साथ आती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन भी बढ़िया है, इसके अंदर भी आपको फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है और इसके अंदर भी आपको एमोलेड पैनल देखने को मिलता है और इसके साथ ही स्मार्टफोन अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है। अगर दोस्तों स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन के बैक पैनल के ऊपर भी आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिलते हैं, जिसमें आपको चौसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और पचास मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल का ड्यूअल फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरे के मामले में स्मार्टफोन vivo कंपनी का एक काफी अच्छा स्मार्टफोन है। इस स्मार्टफोन अंदर आपको प्राइमरी कैमरा सेंसर भी जबरदस्त प्रोवाइड कराए गए हैं और इसके अंदर आपको दोस्तों सेल्फी कैमरा और भी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलते हैं। इसके अंदर आपको फिफ्टी प्लस एट मेगापिक्सल का ड्यूअल फ्रंट सेल्फी कैमरा मिलता है, जिससे दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको काफी बढ़िया अच्छा कैमरा एक्सपीरियंस मिलेगा। अगर दोस्तों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 का चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि मीडियाटेक का एक बढ़िया और अच्छा चिपसेट है। यह चिपसेट आपको काफी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देगा और इस स्मार्टफोन अंदर आपको ड्यूअल फाइव जी कनेक्टिविटी का सपोर्ट मिल जाएगा। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने चवालीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली बयालीस एम एच की बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको बैटरी तो इतनी ज्यादा पावरफुल देखने को नहीं मिलती, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर काफी अच्छा देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन आपको काफी अच्छा पावर बैकअप दे सकता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर भी आपको काफी बढ़िया फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इस स्मार्टफोन अंदर आपको कलर चेंजिंग बैक पैनल भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों यदि आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का शुरुआती वेरिएंट आपको अभी लगभग छब्बीस हजार रुपए के आसपास है फ्लिपकार्ट के ऊपर देखने को मिल जाता है।
और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर दो पर आता है vivo कंपनी का Vivo T one pro smartphone. दोस्तों ये स्मार्टफोन काफ़ी पॉपुलर स्मार्टफोन है क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे पावरफुल फीचर्स प्रोवाइड कराए गए हैं। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने 6.44 इंच की full H D water drop notch display provide कराई है, जो कि एमोलेड पैनल के साथ आती है और इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन भी vivo कंपनी के दूसरी सभी स्मार्टफोन की तरह ही है, इसके अंदर भी आपको एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिलते हैं, जिसमें आपको चौंसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा मिलता है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में स्मार्टफोन भी बढ़िया है, इसके अंदर भी आपको काफी अच्छे कैमरा सेंसर देखने को मिल जाते हैं। प्रोसेसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का सबसे खास फीचर इसका प्रोसेसर है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी फाइव जी का चिपसेट प्रोवाइड कराया है, जो कि स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा पावरफुल चिपसेट है। यह चिपसेट आपको काफी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है। यदि आप पबजी और बीजीएमआई जैसे गेमों के शौकीन हैं तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपके लिए काफी अच्छा होने वाला है। बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ने छियासठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली सैंतालीस एमएएच की बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको बैटरी भी पावरफुल मिलती है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर भी अच्छा देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफी अच्छा पावर बैकअप देने वाला है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको काफी बढ़िया फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। मुझे दोस्तों ये स्मार्टफोन पर्सनली काफी अच्छा लगा। तो दोस्तों यदि आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको अभी फ्लिपकार्ट के ऊपर लगभग चौबीस हजार रुपये में मिल जाता है। और दोस्तों हमारी लिस्ट में नंबर एक पर आता है vivo कंपनी का Vivo Y one hundred five G smartphone, जो कि दोस्तों अब हाल ही में लॉन्च किया गया है। इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी बढ़िया है और इसके अंदर आपको फीचर्स भी काफी बढ़िया मिलते हैं। दोस्तों अगर इस स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर भी आपको कंपनी ने सिक्स पॉइंट थ्री एट इंच की फुल एच डी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई गई है, जो कि एमोलेड पैनल के साथ आती है और इसके अंदर आपको वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इस स्मार्टफोन अंदर भी आपको काफी अच्छी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और इसके अंदर भी आपको थर्टीन हंड्रेड नीट्स पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने इसके बैक पैनल के ऊपर आपको चौंसठ मेगापिक्सल, दो मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। तो दोस्तों कैमरा सेंसर के मामले में स्मार्टफोन काफी बढ़िया है। इसके अंदर भी आपको कंपनी ने काफी अच्छे कैमरा सेंसर प्रोवाइड कराए हैं और इस स्मार्टफोन के कैमरा का डिजाइन भी मुझे काफी पसंद आया। अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड का चिपसेट देखने को मिल जाता है और ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर भी आपको मीडियाटेक का एक अच्छा चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि आपको काफी बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है।
अगर दोस्तों इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको कंपनी ने चवालीस वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पैंतालीस एमएएच की बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जर और बैटरी दोनों ही चीज़ अच्छी देखने को मिलती है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन भी आपको काफ़ी बढ़िया पावर बैकअप देने वाला है। और दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको आठ जीबी की रैम देखने को मिलती है और इस स्मार्टफोन की रैम को आप आठ जीबी तक एक्सटेंड भी कर सकते हैं। अगर आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों इसका शुरुआती वेरिएंट आपको अभी फ्लिपकार्ट के ऊपर लगभग पच्चीस हज़ार रुपये में मिल जाता है। तो दोस्तों ये थे vivo कंपनी के टॉप फाइव ऐसे फाइव जी स्मार्टफोन जो कि आपको पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलते हैं और उनके अंदर आपको अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको इनमें कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज़्यादा पसंद आया और आप इनमें कौन सा स्मार्टफोन खरीदना पसंद करेंगे, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।